Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी बहुत ही फेमस और बहुत ही चटपटा kathiyawadi chat बनाने की रेसिपी। और चाट तो सबका फेवरेट होता है, मेरा भी बहुत ही फेवरेट है। और इसके साथ बनाएंगे बहुत ही स्पेशल चटनी जो इस चाट को और भी ज़्यादा जायकेदार बना देगा। तो चलिए इस मज़ेदार सी रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। चटनी बनाने के लिए यहाँ पर हमने लिया है हरा धनिया एक कप और इसके साथ थोड़ा सा हम पुदीना लेंगे अराउंड वन फोर्थ कप। चार से पाँच इसमें लहसुन की कलियाँ डालेंगे, एक छोटा सा पीस अदरक का और तीन हरी मिर्चें, आधा टीस्पून ज़ीरा, वन फोर टीस्पून काला नमक और वन फोर टीस्पून नॉर्मल जो Salt होता है। थोड़ा सा पानी डाल के इसका थिक पेस्ट बना लेंगे। तो ये चटनी बन के रेडी है। अब इसे क्या करेंगे, यहाँ पर हमने लिया है दही, बिल्कुल फ्रेश दही लें, खट्टा दही नहीं यूज़ करना है। इसे हमने फेंट लिया था, एक कप दही है और इसमें हमने चटनी ऐड कर दिया है। इसे मिक्स करके ये हमारा रायता बन गया है जो हम चाट में यूज़ करेंगे। तो इसे हमने एक बोल में निकाल के साइड में रख दिया है। अब नेक्स्ट प्रोसेस पे चलते हैं। अब यहाँ पर एक पैन ले लिया है, इसमें ऐड करेंगे हम oil three to four tablespoon. जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा इसमें ऐड कर देंगे वन एंड हाफ टी स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। आप चाहें तो कुटा हुआ अदरक लहसुन भी यूज़ कर सकते हैं। थोड़ा सा इसे भून लेंगे। इसमें डालेंगे हम हल्दी पाउडर वन फोर टी स्पून, लाल मिर्चों का पाउडर हाफ टी स्पून, धनिया पाउडर हाफ टी स्पून, ज़ीरा पाउडर हाफ टी स्पून और Garam masala powder लेंगे हाफ टी स्पून। नमक इसमें हाफ टी स्पून से थोड़ा कम ही शामिल करेंगे क्योंकि हमने चने को बॉईल करते टाइम भी ऐड किया है। तो इसे अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे और एक मिनट के लिए भून लेंगे। थोड़ा सा इसमें पानी ऐड करेंगे जिससे कि मसाला जले नहीं और इसे दो मिनट के लिए हम पकने देंगे। अब इसमें ऐड करेंगे हम चिली फ्लेक्स हाफ टी स्पून और इसे मिक्स कर देंगे। इसके साथ ऐड करेंगे हम उबले हुए चने। तो यहाँ पर काबुली चने मैंने लिए थे, जो सफ़ेद चने होते हैं, इसे रात भर भिगा दिया था और सुबह इसे बॉईल कर लिया प्रेशर कुकर में। One four teaspoon soda, baking soda डाल और हाफ टी स्पून नमक डाल के। तो Baking soda डालने से चने बहुत ही सॉफ्ट होते हैं। तो अच्छी तरह से गल जाने तक हम चने को बॉईल कर लेंगे। बॉईल करने के बाद इसमें मैंने चना और उसके साथ जो भी पानी था वो भी इसमें शामिल कर दिया है। तो आप देख सकते हैं कि चना बहुत ही सॉफ्ट है, बिल्कुल ऐसा ही होना चाहिए। इसे हम दो से तीन मिनट के लिए लो फ्लेम पर पकने देते हैं। दो तीन मिनट के बाद अब इसमें ऐड करेंगे हम उबले हुए आलू। तो यहाँ पर मैंने एक बड़े साइज़ का आलू लिया था और इसे छोटे-छोटे क्यूब्स में काट लिया था। इसे भी मैंने बॉईल कर लिया था, थोड़ा सा रेड फूड कलर डालकर और थोड़ा सा Salt. तो इससे ये जो हमारे आलू हैं इसमें थोड़ा कलर आ जाता है।
इसे भी हम मिक्स कर देंगे और एक से दो मिनट के लिए पकने देंगे, जिससे कि आलू में भी थोड़े से फ्लेवर आ जाए। दो से तीन मिनट हो गए हैं और ये अच्छी तरह से पक चुका है। हमारे चने अच्छे से पक गए हैं। अब इसमें ऐड करेंगे हम स्लाइस में कटे हुए प्याज थोड़े से, थोड़ा सा टमाटर बिल्कुल छोटे क्यूब्स में कटे हुए, हरा धनिया और हाफ टी स्पून चाट मसाला ऐड करेंगे। और इन सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करना है। इसे अब हम बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, बस एक मिनट के लिए इसे पका लेंगे। अभी आप देख सकते हैं कि इसमें काफ़ी लिक्विड है, तो ये लिक्विड होना चाहिए, आपको बिल्कुल ड्राई नहीं करना है। इसमें इस तरह से लिक्विड नज़र आना चाहिए। अब यहाँ पर मैंने लिया है वन टीस्पून कॉर्नफ्लावर और इसमें थोड़ा सा पानी डाल के इसका घोल बना लेंगे। इसे हम चने के अंदर शामिल कर देंगे। इससे हमारी ग्रेवी है वो थोड़ी सी थिक हो जाएगी, एक बाइंडिंग आएगी। इसे डालने के बाद दो से तीन मिनट के लिए लो फ्लेम पर पकने देंगे। और फाइनल आप देख सकते हैं कि इसकी कंसिस्टेंसी ऐसी होनी चाहिए। तो ये हमारा चना बिल्कुल रेडी है। अब इसे हम गर्मा-गर्म सर्व करेंगे। तो यहाँ पर एक बोल में मैंने इसे निकाल लिया है। अब इसके ऊपर ऐड करेंगे हम इमली की खट्टी मीठी चटनी। तो इसकी रेसिपी ऑलरेडी मेरे चैनल पर है, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इसके ऊपर स्प्रेड करेंगे रायता और थोड़े से स्लाइस किए हुए प्याज, थोड़े टमाटर और हरा धनिया। और अब इसके ऊपर फाइनली हम ऐड करेंगे पापड़ी, जिसे छोटे पीसेस में मैंने तोड़ लिया है। और बिना पापड़ी के तो चाट में मज़ा ही नहीं है, तो इसे आप ज़रूर ट्राई करिएगा। इसे रमज़ान में आप बनाइए या किसी भी टाइम आपको चटपटा खाने का मन हो तो इसे ज़रूर बनाइए। आई होप आज की रेसिपी आपको अच्छी लगी होगी, और अच्छी लगी है तो हमेशा की तरह लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then take care and have a wonderful day.